आज हम लोग बात करेंगे Swipe Pages के डिटेल्ड review के बारे में 2022 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Swipe Pages के बारे में, जो कि एक landing page जनरेटर है। काफ़ी टाइम से आया हुआ है ये, पहले लाइफ टाइम डील के ऊपर आया था, अब ये एक रेगुलर सब्सक्रिप्शन के ऊपर है। तो आज हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे क्या ये वर्थ है कि नहीं है। और मैंने रिसेंटली दूसरे वेबसाइट बिल्डर्स के बारे में भी वीडियो बनाए हैं, कार्ट के बारे में हमने कवर किया था और जायरो के बारे में कवर किया था। दोनों के वीडियोस आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएंगे। Swipe Pages के बारे में बात करूं तो एक ये landing page builder है। इसको फॉर्म किया गया था फरवरी 2020 में और जो इसके फाउंडर है वो है स्वामीनाथन गणेशन। जी हाँ, इनके जो फाउंडर है वो इंडिया के हैं और वो पहले यहाँ पे प्रीमियम थीम्स और जो प्लगइन्स वगैरह होते थे वर्डप्रेस के लिए वो बनाते थे। एंड then अब ये यहाँ पर जो पेज बिल्डर है उस पर पूरा तरीके से यहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर मैं इनकी टीम के बारे में बात करूं तो इनके अबाउट अस पेज पे जाते हैं तो यहाँ पर आपको इनकी टीम दिख जाएगी, जो कि एक अच्छी बात है कि इन्होंने यहाँ पर अपनी टीम के बारे में मेंशन किया हुआ है। प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो जो इनके प्राइस हैं वो स्टार्ट होते हैं dollar twenty nine per month से, जाते हैं डॉलर वन वन नाइन के ऊपर। और यहाँ पर आपको कोई मंथली प्लान पे जाते हो तो एक्सपेंसिव पड़ेगा, एनुअल प्लान पर यहाँ पर आपको सस्ता पड़ेगा, कोई फ्री प्लान आपको नहीं देखने को मिलेगा। मैं अपनी वेबसाइट के बारे में बात करूँ तो ये वेबसाइट है जो मैंने सेटअप करी है S P demo dot Kripesh dot club. इसके ऊपर मैंने वाली वेबसाइट सेटअप करी है और सारे टेस्ट मैंने इसी वेबसाइट पर रन किए। यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करूँ तो जैसे आप लोग लॉगिन करोगे आपको इस तरह का यहाँ पे यूज़र इंटरफेस दिखाई देगा। जो भी आप लोग वेबसाइट्स वगैरह क्रिएट करोगे वो यहाँ आ जाएगी। फोल्डर्स भी यहाँ पर हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे ब्लॉग्स है, डोमेन्स, कस्टम डोमेन अगर आपको सेटअप करना हो, इंटीग्रेशन, e-commerce, इन सब के ऊपर अभी मैं वन बाय वन आऊँगा। Landing pages की बात करूँ तो जैसे हम लोग क्रिएट न्यू पेज पे क्लिक करोगे यहाँ पर आ जाएगा इसका ऑप्शन। मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ। उसके बाद पेज टाइप पूछेगा। यहाँ पे तीन टाइप के पेजेस हैं, A M P pages, smart pages, mobile slide. A M P pages basically ये ए एम पी फ्रेमवर्क के ऊपर बेस्ड रहते हैं। इसमें और स्मार्ट पेजेस में ये डिफरेंस है कि दोनों यहाँ पे फास्ट लोड होंगे, लेकिन जो ए एम पी पेजेस है वो थोड़े ज़्यादा यहाँ पे फास्ट लोड होंगे क्योंकि यहाँ पे कुछ कस्टम एलिमेंट्स को हम लोग ऐड नहीं कर सकते हैं, जैसे C S S, J S, heat maps जो कस्टम वाले रहते हैं उसको यहाँ पे ऐड नहीं कर सकते हैं। जो ए एम पी फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिज़ाइन करे गए हों कि जो फास्ट लोड होते हों और जो इसमें एक्स्ट्रा यहाँ पे बल्क वगैरह नहीं हो, सिर्फ वो ही यहाँ पर लोड होंगे। और इसमें स्मार्ट पेजेस में यहाँ पर कोई लिमिटेशंस नहीं है किसी भी तरह का, C S S, J S S कुछ भी यहाँ पर आप लोग एम्बेड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोनों को यहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा आप लोग। मैं रिकमेंड करूँगा कि स्मार्ट पेजेस पे जाओ, वो भी फास्ट है, स्पीड टेस्ट भी मैंने इसके किए हुए हैं। देन यहाँ पे मोबाइल स्लाइड का भी एक ऑप्शन है, अगर आपको मोबाइल वाली वेबसाइट बनानी है, सिर्फ मोबाइल landing pages बनाने हैं तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है ये। मोबाइल स्लाइड में आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस दिखाई देगा। मैं मोबाइल फॉर्मेट में चले जाता हूँ, इंस्पेक्ट, ठीक है। तो ये इस तरह का यहाँ पे आपको इंटरफेस दिखाई देगा जैसी मोबाइल पे।
आप लोग स्मार्ट पेजेस बनाओगे तो काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। अगर मेरी कोई वेबसाइट है जो सिर्फ मोबाइल यूज़र्स के लिए है तो this is really good. Templates की बात करूँ तो जिनका टेम्पलेट कलेक्शन है वो अच्छा है। स्मार्ट पेजेस में यहाँ पर आपको 45 templates देखने को मिल जाएगी, 20 कैटेगरीज है यहाँ पर। और वहीं पर ही अगर मोबाइल साइट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको एटलीस्ट 10 templates देखने को मिल जाएगी, 10 टू 15 यहाँ पे templates है मोबाइल के लिए। एडिटर के बारे में बात करूँ तो जैसे आप लोग वेबसाइट ओपन करोगे कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको एडिटर दिखाई देगा। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको सारे सेक्शंस दिख जाएंगे। सेक्शंस आर ब्लॉक्स, ये सेक्शन बेस्ड है कि ब्लॉक है, जैसे ये एक ब्लॉक है तो this will be one section, ये एक सेक्शन है, फिर ये एक सेक्शन है। एंड then undo और रीडू के यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। फिर मोबाइल के भी ऑप्शन है, मोबाइल प्रीव्यू भी अवेलेबल है। काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है और यहाँ पे ज़्यादा लैग भी नहीं हो रहा है। सेक्शंस में आपको यहाँ पर आप लोग एक ब्लैंक सेक्शन को ऐड कर सकते हो और templates भी है, मतलब प्रीमेड आपको templates मिल जाएगी, प्रीमेड यहाँ पर आपको सेक्शंस मिल जाएंगे। For example I want something for call to action, let's see call to action में क्या क्या यहाँ पे प्रेजेंट है। एंड this one मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर दूंगा, मैं नीचे जाऊँगा, लोड टेम्पलेट करूँगा और ये यहाँ पर सेक्शन ऑलरेडी आ गया। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको प्रीमेड सेक्शंस भी देखने को मिल जाते हैं। एलिमेंट्स के बारे में बात करूँ तो जैसे यहाँ पर आप लोग जाओगे मॉड्यूल्स के ऊपर तो ये सारे यहाँ पर आपको एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। इसको ऐड करने के लिए सिर्फ हमें यहाँ पे ड्रैग करना है और ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा। जैसे ब्लू लाइन के ऊपर आप लोग ड्रैग करोगे this will get added. और जैसे हम लोग यहाँ पर इसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड पर जो भी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है वो आपको अवेलेबल दिख जाएंगे। जो मुझे एक चीज़ इसमें पसंद नहीं आई है वो आया है फॉन्ट। यहाँ पे मैं कस्टम फॉन्ट का कुछ ऑप्शन मुझे नहीं देखने को मिला है और यहाँ पे फॉन्ट भी तब तक मुझे नहीं पता चलते हैं जब तक मैं इसको सिलेक्ट नहीं कर देता हूँ, तब तक वो यहाँ पे चेंज नहीं होता है। तो फॉन्ट प्रीव्यू मुझे यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा है। बाकी गूगल फॉन्ट्स है, स्टैंडर्ड फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं और बहुत सारे यहाँ पर फॉन्ट्स के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। देन यहाँ पर आता है हमारे पास इमेज। इमेज को मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। इमेज में मुझे जो एक चीज़ अच्छी लगी है वो है यहाँ पर इनका इंटीग्रेशन फ्री इमेजेस के साथ में, ये अनस्प्लैश के साथ में यहाँ पे इंटीग्रेशन है। तो मैं अनस्प्लैश से यहाँ पर कोई भी इमेज इंक्लूड कर सकता हूँ। Next we have button, icons, card, animated link. Animated link यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा कि ये थोड़ा सा एनिमेटेड इफेक्ट रहेगा जैसे माउस कर्सर इसके ऊपर लेके जाएंगे तो। And then we have video, video को एम्बेड कर सकते हैं, डिवाइडर्स डाल सकते हैं, फॉर्म्स, फॉर्म्स को यहाँ पे डालते हैं। ये आ गया हमारा फॉर्म। फॉर्म में हम लोग यहाँ पे डाल सकते हैं क्या क्या हमें चाहिए, first name, last name, phone number और फील्ड एड्स करनी है तो उसके भी यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। अच्छे ऑप्शन है फॉर्म वगैरह क्रिएट करने के लिए, it is really good. Style कैसे रखना है आपको, कौन से कलर्स वगैरह रहेंगे, क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपको दिखानी है और सबमिशन पे क्या है आपको रीडायरेक्ट कर देना है या फिर as a lead lead magnet आपको इसको यूज़ करना है वो भी कर सकते हो। ऑटोमेशन के लिए यहाँ पर आप लोग इसको जेपियर या फिर इंटीग्रोमैट से कनेक्ट कर सकते हो और वेब हुक के ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। फॉर्म के बाद यहाँ पर multi layer images, star rating, countdown timer, counter, gallery, image carousel, और टेबल टेबल की बात करूँ तो लेट्स इंसर्ट टेबल। टेबल को यहाँ पे एडिट करना काफ़ी ईजी है। नए सेल और रो को ऐड करना भी यहाँ पर काफ़ी ईजी है, सिर्फ आपको प्लस पे क्लिक कर देना है, नया जो कॉलम है वो ऐड हो जाएगा। नई रो के लिए नीचे वाले प्लस पे क्लिक कर देना है और नीचे वाली रो ऐड हो जाएगी। एडिट करने के लिए बस यहाँ पर डबल क्लिक करो और क्विकली यहाँ पर इसको एडिट किया जा सकता है। तो इसकी टेबल फॉर्मेटिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। Then we have pricing table, testimonial sliders, tabs, H T M L code. अगर आपको कुछ भी यहाँ पर एम्बेड करना हो तो एच टी एम एल कोड के अंदर उसको किया जा सकता है। ऑडियो इंटीग्रेशन के यहाँ पर मुझे कोई ऑप्शन नहीं मिले हैं, कोई भी ऑडियो को आप लोग अपलोड नहीं कर सकते हो। हालांकि अगर आपको यहाँ पे एम्बेड करना है तो वो इजीली हो जाएगा इनका जो एच टी एम एल वाला मॉड्यूल है उसके through. Then we have global blocks. Global blocks मतलब आपने एक ब्लॉक क्रिएट कर दिया और उसको यहाँ पर आप लोग ऐड कर सकते हो किसी भी वेबसाइट पे, किसी भी जो आपने पेज बनाया है उसके ऊपर। फॉर एग्जांपल मैंने एक हेडर बनाया है और मुझे वो हेडर अपने हर पेज के ऊपर चाहिए, तो फिर यहाँ पर मैं उसका ग्लोबल ब्लॉक क्रिएट कर लूँगा। तो बेसिकली ये एक मैंने सेक्शन क्रिएट कर दिया, ये एक ग्लोबल ब्लॉक बन गया। तो एक कॉमन ब्लॉक रहेगा जिसको मैं कभी भी कहीं पर भी इंक्लूड कर सकता हूँ और जैसे ही यहाँ पर मैं इसमें कुछ चेंजेस करूँगा वो सारी वेबसाइट्स के ऊपर मेरे चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। देन जो मुझे इसका सबसे अच्छा फीचर लगा है वो है ए बी टेस्टिंग का। यहाँ पर मैं दो वेरिएंट्स बना सकता हूँ एक ही पेज के। फॉर एग्जांपल ये मैंने एक वेबसाइट बनाई है, इस पर मैंने दो वेरिएंट्स बना दिए हैं, ये है वेरिएंट ए, वेरिएंट बी। यहाँ पे मैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ट्रैफिक भेज रहा हूँ एंड देन ये यहाँ पर एनालिटिक्स कलेक्ट करेगा दोनों वेरिएंट से, फिर हमें बताएगा कि किसमें कन्वर्जन्स यहाँ पर ज़्यादा हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैं एनालिटिक्स पे जाऊँगा, यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा किस पे विजिट्स आए हैं और कितने कन्वर्जन हुए हैं, कितना किसका कन्वर्जन रेट रहा है। इससे मुझे काफ़ी हेल्प मिल जाएगी एक प्रॉपर वेरिएंट को सिलेक्ट करने में। काफ़ी अच्छा टूल है ये मेरे हिसाब से, मतलब ये तो होना ही चाहिए आज के टाइम पर। अगर आपको सेल्स चाहिए, अगर आपको बेटर कन्वर्जन चाहिए, अगर आपको बेटर सी टी आर चाहिए तो टेस्टिंग आपको करनी चाहिए, क्योंकि बहुत बार जो हमें लगता है वो होता नहीं है। तो टेस्टिंग से ही हमें एक एक्चुअल में डेटा मिल पाता है कि एक्चुअल में क्या वर्क कर रहा है। डोमेन्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग कस्टम डोमेन को कनेक्ट कर सकते हो। मैंने कृपेश डॉट क्लब को फिलहाल यहाँ पे कनेक्ट करके देखा था। और जो मुझे इसमें एक चीज़ अच्छी लगी वो इसके जो सब डोमेन्स रहते हैं, ये मुझे एक सब डोमेन मिला था। तो अगर मैं इन्हीं का कोई सब डोमेन यूज़ कर रहा हूँ तो ये इतना कॉम्प्लिकेटेड यूआरएल दे देते हैं, उसको मैं कस्टमाइज भी नहीं कर सकता हूँ। So that is really bad. Custom sub domain दे रहे हो तो एटलीस्ट मुझे इसको एडिट करने का एक ऑप्शन दो कि मैं इसको यहाँ पर थोड़ा सा इंप्रूव कर सकूँ, थोड़ा अच्छा कर सकूँ। कोई ऑप्शन नहीं है एट प्रेजेंट पे, और ये इतना बेकार सा इन्होंने मुझे सब डोमेन दिया है कि मुझे अपना डोमेन यहाँ पर यूज़ करना ही पड़ेगा। स्पीड के बारे में बात करूँ तो जब मैंने अपनी वेबसाइट को यहाँ पे स्पीड टेस्ट किया न्यूयॉर्क के सर्वर्स से, तो मुझे जो स्पीड मिली है वो है 1.29 सेकंड्स, जो कि बहुत अच्छी है एक लैंडिंग पेज क्रिएटर के लिए। और उसमें मैंने काफ़ी सारा डेटा भी डाला, इमेजेस भी यूज़ करी है, उसके बाद भी मुझे 1.29 सेकेंड स्पीड मिल रही है, which is really good. It is one of the best speeds जो मैंने अपने पेज बिल्डर के ऊपर देखी है, landing page builder के ऊपर देखी है। और जब मैंने इसका बैंगलोर से टेस्ट किया तो यहाँ पे थोड़ी इंप्रूव हो गई, which make sense. 3.73 seconds यहाँ पर लगे हैं, which again is very good considering ये एक पेज बिल्डर है, landing page builder है। तो स्पीड के मामले में इट इज़ रियली गुड। अब अगर मैं यहाँ पर इंटीग्रेशंस के बारे में बात करूँ तो जेपियर का यहाँ पर ऑप्शन है, काफ़ी सारी ईमेल सर्विसेज का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सेंडफॉक्स का है, एवेबर का है, इंचार्ज का है, एक्टिव कैंपेन का है और इंटीग्रोमैट भी है जो फिलहाल अभी बीटा में है। और e-commerce के बारे में बात करूँ, पेमेंट गेटवेज के बारे में बात करूँ तो इंस्टामोजो है, पेपाल है, स्ट्राइप है, रेजर पे है। तो रेजर पे और इंस्टामोजो की होने की वजह से यहाँ पर आप लोग यूपीआई ऑप्शन भी दे सकते हो इंडियन यूजर्स को, जो कि एक बहुत बड़ा एडवांटेज है Swipe Pages के लिए, खास करके इंडियन यूजर्स के लिए, क्योंकि बहुत सारे जो इंटरनेशनल टूल्स हैं जैसे कि कार्ड हो गया, जायरो हो गया, वहाँ पर इंस्टामोजो या फिर रेजर पे का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे UPI Payments को इनेबल नहीं किया जा सकता है। और इंडियन यूजर्स के लिए जो सबसे सेफेस्ट और मोस्ट यूज मेथड है वो क्रेडिट कार्ड नहीं है, डेबिट कार्ड नहीं है, कैश ऑन डिलीवरी का तो यहाँ पर ऑप्शन दे ही नहीं सकते हो अगर आप लोग कुछ digital products या सर्विस सेल कर रहे हो तो। तो जो यूपीआई है that is the best way and safest way for Indian users. तो इंडियन ऑडियंस टारगेट कर रहे हो तो ये फीचर आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा अगर आप लोग कुछ बेच रहे हो तो। इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मुझे स्पॉन्सर नहीं किया है Swipe Pages ने। जो भी यहाँ पर मैं बता रहा हूँ वो मेरे खुद के रिव्यूज़ हैं, खुद के व्यूज़ हैं, खुद की टेस्टिंग के ऊपर ये सारा मैंने डेटा निकाला है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा और मेरे लिंक से परचेज कर सकते हो, that will be an affiliate link, मतलब मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अच्छा लगे, सपोर्ट करना हो तो मेरे लिंक से परचेज कर सकते हो। अब मैं इसके अपटाइम के बारे में बात करूं तो वो अभी टेस्टिंग है, उसकी अपटाइम टेस्टिंग चल रही है। इसका डिटेल्ड review आपको मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगा, उस पर मैं हर महीने इसका अपटाइम डेटा डालते रहूँगा, तो वो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो अपटाइम देखने के लिए। कस्टमर सपोर्ट के बारे में बात करूँ तो जिनका नॉलेज बेस है इट इज़ डिसेंट, ठीक ठाक से इनका नॉलेज बेस है। लाइव चैट सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि नाम का लाइव चैट सपोर्ट है। यहाँ पर जो भी आप लोग रिक्वेस्ट करोगे उसका जो रिप्लाई है वो टाइम ले लेता है, कभी चार घंटे, कभी दो घंटे, कभी एक दिन, तो इंस्टेंट रिप्लाईज नहीं आते हैं। बेस्ट प्लान के बारे में बात करूं तो इनके यहाँ पे तीन प्लान्स आते हैं। स्टार्टअप में आपको यहाँ पर वेबसाइट मिलती है, सिर्फ एक कस्टम डोमेन का ऑप्शन मिलता है। तो जो मेरे हिसाब से बेस्ट प्लान रहेगा वो रहेगा मार्केटर का, जिस पे डॉलर फिफ्टी नाइन पे यहाँ पे आपको पाँच कस्टम डोमेन्स मिल जाते हैं। और जो ए बी टेस्टिंग का ऑप्शन है वो भी आपको मार्केटर प्लान के ऊपर ही मिलेगा, स्टार्टअप प्लान पे ए बी टेस्टिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसका डिस्काउंट कूपन मेरे पास एट प्रेजेंट नहीं है, लेकिन मैंने रीच आउट किया है Swipe Pages की टीम को। जैसे ही मेरे पास यहाँ पे डिस्काउंट कूपन कोड आएगा वो मैं अपने लिंक पे ऑटो अप्लाई कर दूंगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको बता दूंगा, तो एक बार लिंक विजिट करके देख लेना। अगर कोई भी मुझे डिस्काउंट कूपन कोड मिलेगा तो वो उस पर ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। कुछ अपडेट्स के बारे में बात करूं जो उन्होंने रिसेंटली किए हैं, तो ये कुछ अपडेट्स है जो हुए हैं पिछले बारह दिन में। यहाँ पे कुछ नई templates आई हैं, कुछ नए मॉड्यूल्स आए हैं, checklist, coupon button, coupon copy, कुछ जेपियर का इन ऐप इंटीग्रेशन किया गया है विच इज़ गुड. कुछ इंप्रूवमेंट्स करे गए हैं। दो, दो महीने पहले यहाँ पे इंस्टा मोजो पेमेंट का सपोर्ट ऐड किया गया था, तीन महीने पहले यहाँ पे रेजर पे का इंटीग्रेशन ऐड किया था और तीन महीने पहले कुछ बग्स फिक्सेस भी हुए थे। तो हर महीने यहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट आ रही है विच इज़ रियली गुड. अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा, it really helps me a lot. अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज के बारे में बात करूँ तो जो इनका टेम्पलेट कलेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है, फास्ट है ये, ए बी टेस्टिंग के आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, जो इनका इंटीग्रेशन है वो काफ़ी अच्छा है, web hook का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है, रेजर पे और इंस्टा मोजो है, मतलब UPI Payments को इनेबल किया जा सकता है, और जो इसका इंटरफेस है वो भी काफ़ी अच्छा और क्लीन है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूं तो जो हमें यहाँ पे सब डोमेन यूआरएल मिलता है वो थोड़ा मुझे अनप्रोफेशनल लगा है। सिंगल वेबसाइट वाला जो प्लान है, स्टार्टअप प्लान, उसकी प्राइसिंग मुझे थोड़ी हायर साइड पे मिली है।
ऑडियो एलिमेंट्स का कोई ऑप्शन नहीं है, फॉन्ट को प्रीव्यू नहीं किया जा सकता है और जो लाइव चैट सपोर्ट है वो मुझे थोड़ा स्लो लगा है। Now coming on to the bottom line, अगर आप लोग एक एजेंसी हो, एक एंटरप्रेन्योर हो, एक फ्रीलांसर हो जिसको मल्टीपल वेबसाइट्स क्रिएट करनी रहती है, मल्टीपल landing pages क्रिएट करने रहते हैं, कन्वर्जन के लिए चाहिए आपको, या फिर आप लोग कुछ प्रोडक्ट्स को सेल कर रहे हो, या फिर सिर्फ इंफॉर्मेशनल वेबसाइट भी बनानी है, तो ये एक अच्छा टूल रहेगा। और अगर आप लोगों के Indian Users है, आपको UPI पेमेंट का ऑप्शन चाहिए, तो this is one of the best tool that you can get. यहाँ पर आपको UPI पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है और उसी की वजह से इसको, ये जो टूल है ये स्टैंड आउट हो जाता है। रेजर पे है और इंस्टामोजो है, तो that is really good. Stripe और पेपाल तो है ही। सो Indian Users के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा ये। और अगर आप लोग कुछ बजट में देख रहे हो, आपको सिर्फ सिंगल वेबसाइट्स बनानी है या फिर एकदम बेसिक सी वेबसाइट्स बनानी है, आपको बहुत ज़्यादा एडवांस फंक्शंस नहीं चाहिए, तो फिर एक कार्ट काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। कार्ट का भी review मैं कर चुका हूँ, वो बजट में बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको थोड़े हायर साइड पे जाना है तो फिर Swipe Pages की तरफ आप लोग देख सकते हो। So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.